Hello everyone and welcome back to another video So friends, आज किसी वीडियो में हम Google के कुछ free certification course के बार में बात करेंगे जिसके लिए कोई भी apply कर सकता है चाहे आप एक college student है या फिर आप एक working professional है आप इस course के लिए register कर सकते हैं and अकर आप इसका certification अपने resume में mention करते हैं उसका बहुत अच्छा advantage आपको देखने के लिए मिल सकता है तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कैसे आपको इन course के लिए register करना होगा and कैसे इसके अंदर जो modules हैं उसे complete करना होगा and जैसे आप सारे modules complete कर लेंगे तो आपको यहाँ पर एक exam देना होता है जिसके answer मैं आपको वीडियो के last में बताने वाला हूँ सो चलिए इस्टार्ट करते हैं सो इन course में register करने के लिए आपको Google Partner Training की website पहाना होगा जो कि Google की ही website है and इस website के लिंक आपको वीडियो के description में भी मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर सबसे पहले अपनी corporate email ID से register करना होगा मतलब आप यहाँ पर अपनी Gmail account या Yahoo account से register नहीं कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर लिखा भी है only corporate email addresses will be accepted मतलब अगर आप एक college student है तो add direct Gmail की जगे आपके college का नाम होना चाहिए अगर आप किसी company में job करते हैं तो add direct के बाद उस company का नाम होना चाहिए बट tension वाली कोई बात नहीं है अगर आपके पास कोई corporate email ID नहीं है तो भी मैं आपको एक तरीका बताऊँगा जिससे आप अपनी corporate email ID create कर सकते हैं then फिर आप इसमें register कर पाएंगे corporate email ID create करने के लिए आपको simply google पर 10 minutes mail type करना है then जो first link आएगा उस पर click करना होगा जैसे आप उस पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आएगा यहाँ पर जो आपको email ID देखने को मिलेगी उसके तुरू आप इन courses में register कर पाएंगे आपको simply इस mail को copy कर लेना है then यहाँ paste करेंगे sign app पर click कर देना है जैसे आप sign app पर click करेंगे तो आपको वापे 10 minutes mail की website पर आना होगा जिसके अनर आपको यहाँ पर एक mail देखने के लिए मिलेगी आपको simply यहाँ पर verify account पर click कर देना है जैसे यहाँ उस पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा यहाँ पर आपको आपना password create करना है पासवर्ड करेंगे के बाद आपको simply register पर click करना है तो आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा यहाँ लिखा होगा your account was successfully registered देन आपको simply उसी email id से and जो password आपने create किया है उससे login कर लेना है जैसे आप इसमें login करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह की का form देखने को मिलेगा जिसमें आपको अपना full name डालना है आपको अपना यहाँ पर role select करना है then फिर आपको यहाँ पर अपनी language select करनी है उसके बाद आपको country select करनी है इसके बाद आपको google के कुछ product select करने है जो भी आपके favorite है then employee number and store number आप blank भी छोड़ सकते हैं इसके बाद आपको नीचे register पर click करना है जैसे आप register पर click करेंगे तो आपके सामने इस platform पर जितने भी courses है वो देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे कि यहाँ पर पहला course आपको देखने के लिए मिलेगा android enterprise professional जो की अभी lock है इसको आप नीचे आपको और भी इसकी तरह के course देखने के लिए मिल जाएंगे जो की अभी lock है बड़ जैसे ही आप इन courses को पूरा करते हैं जो की available हैं तो आपको हर course का certificate मिलेगा तो मतलब आप यहाँ पे 10 Google के certificate ले सकते हैं तो चलिए हम इस course पर click करते हैं और देखते हैं आप इस course मे क्या सीखने वाले हैं जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने सारे modules so हो जाएंगे जिने आपको एके करके complete करना होगा and हर modules में आपको कुछ quiz, fill-ups and match the following देखने के लिए मिलेंगे जिनके सही answer आपको देने पड़ेंगे so friends, जैसा कि मैंने ये एक course complete कर लिया है तो मुझे इसका certificate मिल चुका है जो कि आपको कुछ इस तरिके का देखने के लिए मिलेगा तो अकर आप भी इस course का certificate लेना चाते हैं तो आपको इस वीडियो के description में इस course की answer की देखने के लिए मिल जाएगी so friends, सबसे पहले आप इन सारे modules को खुद करें अपने आप क्योंकि इस certificate की तभी value है जब आपको ये course अच्छी तरह आता हो ऐसे certificate लेने का कोई फायदा नहीं है so friends, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही चैनल पर नहीं हो तो please चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो चलेगे तो आइकन शेयर करें thank you